प्यारे बच्चों, आज आपको can could के बारे में पढ़ाने के लिए जा रहे हैं। Can could होता क्या है, इसका उपयोग कहाँ है और इसके साथ क्या क्या उपयोग ना करना चाहिए, प्रोहिबिशन क्या होता है, सारा कुछ हम बताएंगे। उससे पहले हम स्टार्ट करें, एक प्रोवर्ब लेते हैं। आज का प्रोवर्ब है, a word in hand is worth two in the bush. इसका मतलब होता है नौ नगद न तेरह उधार। अब can के यूज के बारे में चलते हैं। Use of can. Can is equal to could in past. Can यदि प्रेजेंट में यूज किया जाता है जिस चीज़ के लिए, उसी चीज़ को दिखाने के लिए पास्ट टेंस में यूज किया जाए तो उसके जगह पर can के जगह पे could का इस्तेमाल किया जाता है। पहला एग्जाम्पल लेते हैं, he said that he can oblique could solve the problem. तो यहाँ पे सेड लगा दिया। सेड का अर्थ होता है कहना, ये से से बना है, से से सेड बना है, ये पास्ट टेंस का है। तो पहले पास्ट टेंस आ गया तो यहाँ पे can के बजाय could का इस्तेमाल होगा, यह सेंटेंस होगा he said that he could solve the problem. आगे चलते हैं, can is equal to be able to, यानी जहाँ पे हम be plus able to, be plus able to का यूज करते हैं उसके जगह पे हम can का यूज कर सकते हैं या can के जगह पे एबल टू का यूज कर सकते हैं। कैसे देखते हैं। प्रेजेंट में, प्रेजेंट में जहाँ पे हम can का यूज करते हैं वहाँ पे is am are according to person के अनुसार एम आई के साथ आता है, is third person singular number के साथ आता है, इसके अलावा जो कुछ है आर आता है। यदि उसके साथ हम, यदि हम लिखते हैं I am able to eat, तो इसका मतलब है कि मैं खा सकता हूँ। यहाँ पे I am को हटा करके can का यूज करते हैं तो भी बिल्कुल ही सही होगा, यानी can के जगह पे हम is am are able to का यूज कर सकते हैं। उसी प्रकार से पास्ट में वाज प्लस एबल टू का हम यूज कर सकते हैं could के स्थान पे, लेकिन वेयर के जगह पे could का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। वेयर एक अलग चीज़ होता है, could अलग चीज़ होता है। Have difference, different sense, इसमें थोड़ा अंतर है, आगे चल के आपको हम बताते हैं क्या क्या अंतर है।
फ्यूचर, फ्यूचर में जब हम इस्तेमाल करते हैं तो कैन के जगह पे हम will shall able to का यूज करते हैं, या will shall के जगह पे हम जहाँ पे पावर की योग्यता या कैन के स्थान पर हम सेल will able to के स्थान पर हम कैन का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका एक फिल इन ब्लैंक्स है आपका, ये भरना है, देखते हैं क्या होता है। Sana dash able to solve the problem that day. कोई फिल इन ब्लैंक्स भरने से पूरा का पूरा सेंटेंस पढ़ना जरूरी होता है कि वो पास्ट का है या प्रेजेंट का है या फ्यूचर का है। That day, that day यहाँ इंडिकेट कर रहा है कि ये पास्ट की घटना है, ये जो हैपन हुआ है ये पास्ट में हुआ है। तो यहाँ पे पास्ट, तो यहाँ भी पास्ट आएगा, तो यहाँ पे इज तो आ नहीं सकता है। और अभी तुरंत ऊपर हम बताए हैं कि बी प्लस एबल का यूज करते हैं, यानी एबल टू यहाँ पे लगा हुआ है पहले से, तो यहाँ पे we form का यूज होता है, we form में वाज आता है तो यहाँ पे वाज का यूज होगा, यहाँ पे could का यूज नहीं हो सकता है क्योंकि एबल टू पहले से लगा हुआ है। अब देखते हैं कि कैन का यूज कहाँ कहाँ है। पहला में आपको लिखा हुआ है एबिलिटी, कैपेसिटी, पावर। एबिलिटी का मतलब होता है योग्यता, कैपेसिटी मतलब होता है क्षमता, पावर मतलब होता है शक्ति। एबिलिटी मतलब योग्यता, उसके पास क्या योग्यता है। जैसे कि पहला सेंटेंस लिए हैं, I can speak English fluently and confidently. तो यहाँ पे मेरी क्षमता, योग्यता यानी एबिलिटी शो करने के लिए हम इसका उपयोग कर रहे हैं। नेक्स्ट है आपका we can hold this weight till one day. कोई वजनदार सामान है या एक पेन ले लीजिए या कोई मोबाइल ले लीजिए या कोई एक किलो का सामान है, तो उसको यदि एक दिन तक हाथ में रख सकता है तो इससे क्या पावर का पता चलता है, उसका पावर का पता चलता है, उसका शक्ति का पता चलता है कि वो ऐसा कर सकता है। कैपेसिटी, कैपेसिटी यानी ये भी क्षमता होता है कि या खाने का क्षमता हो या कुछ काम करने की क्षमता हो, यदि स्किलफुल है तो उसके लिए हम उसका उपयोग कर सकते हैं। जैसे कि हम्म, एक एग्जांपल देते हैं कि लड़कियाँ लोग तो थोड़ा क्या बोलते हैं, पानी पूरी, पानी पूरी खाने में थोड़ा इंटरेस्टेड ज़्यादा होते हैं, तो पचास रुपये की भी खा जाते हैं। पचास को तो छोड़ दीजिए, सौ का भी खा जाते हैं। अब पता नहीं पेट भरता है या क्या है। तो यहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं she can eat hundred rupees golgappa, यानी सौ रुपये गोलगप्पा खा सकते हैं। तो वहाँ पे उसका कैपेसिटी झलकता है, तो वहाँ पे कैन का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका परमिशन। परमिशन अनुमति लेने या देने के सेंस में इसका यूज़ किया जाता है। Can I help you, यदि किसी को मदद की आवश्यकता है, या स्टेशन पे आप लिखे हुए देखे होंगे, या कहीं चौक चौराहे पे लिखे हुए देखे होंगे, पुलिस ऊपर में लिखे हुए रहता है कि can I help you, क्या मैं आपको मदद कर सकता हूँ। तो यहाँ अनुमति लेना यानी अनुमति लेने के सेंस में है कि can I help you. Next है आपका you can not sit here for a long time. यहाँ पे अनुमति देने के सेंस में आ रहा है कि आप यहाँ पे ज़्यादा देर तक नहीं बैठ सकते हैं, तो यहाँ पे अनुमति देने के सेंस यानी परमिशन परमिशन देने के सेंस में इसका उपयोग किया गया है। You can't sit here for a long time. जैसे कि आप लोग देखते होंगे हॉस्पिटल वगैरह में कि कोई कहीं पे बैठा हुआ है, कोई कहीं पे, कोई दरवाजे पे बैठा हुआ है, कोई सीट पे बैठ, सीढ़ी पे बैठा हुआ है, कोई एक ही आ, जो चौकी होता है उसी पर पाँच सात आदमी दस आदमी बैठा हुआ रहता है। तो वहाँ पे लिखा हुआ रहता है you can't sit here for a long time. तो इस सेंस में हम अनुमति देने के सेंस में भी इसका उपयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका थर्ड यूज है हैबिट या नेचर। हैबिट या नेचर बताने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। जैसे कि a stupid person can make a conspiracy against you. एक जो मूर्ख आदमी होता है वो आपके खिलाफ षड्यंत्र रच सकते हैं। कि कॉन्स्पायरेसी का मतलब होता है षड्यंत्र। तो उसका नेचर पता चलता है, उसका हैबिट ही है कि वो षड्यंत्र रचता है। नेक्स्ट है आपका a mother can not be cruel to her child. एक माँ कभी आ, अपने बच्चों के प्रति क्रूएल नहीं बन सकती है। तो यहाँ पे माँ का नेचर पता चलता है। नेक्स्ट है आपका वर्ब perception, यहाँ पे सिर्फ ऑफ होता, verb, verbs of perception, see, hear, taste, smell, feel के साथ। यानी यहाँ पे जितने भी जो फाइव सेंस ऑर्गन होते हैं, जैसे कि आई हुआ, नोज हुआ, हियर हुआ, आ, स्किन हुआ या टंग हुआ, तो इससे जो हम उपयोग करते हैं, तो इसका उपयोग करने में जो हम महसूस करते हैं, तो सारे के सारे महसूस करने के लिए हम कैन का यूज कर सकते हैं। Can you see the, see the moon, तो यहाँ पे सी यानी आँख से देखने की क्षमता पता लगाना हो तो यहाँ पे हम कैन का यूज कर सकते हैं। Now I can not hear yes, यहाँ पे यू या ही कर देते हैं, ही कर देंगे तो सही हो जाएगा। Now he can not hear us, अब वह हम लोगों को नहीं सुन सकता है, वह हम लोगों को नहीं सुन सकता है, तो ये कान की क्षमता का पता चल रहा है, तो यहाँ पे कैन का यूज किया गया है। एक और चीज़ का ध्यान देना है, ये can not, can not दोनों साथ साथ ही लिखना अनिवार्य है। यदि कैन को अलग और नॉट को अलग लिखते हैं तो ये इंग्लिश के दृष्टिकोण से गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटी, सैद्धांतिक संभावना बताने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। Electricity in the flooded area can be dangerous, यानी फ्लडेड एरिया यानी जहाँ पे बाढ़ क्षेत्र है, जहाँ पे पानी इधर उधर है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी जो होता है ना खतरनाक हो सकता है। ये सैद्धांतिक तौर पे कहा जाता है, इसको प्रैक्टिकल करने की चीज़ नहीं है, प्रैक्टिकल नहीं कर सकते हैं। ऐसा थोड़ा ही है कि वहाँ सौ, सौ लोग हैं तो वहाँ पे जाकर प्रैक्टिकल करके देखेंगे कि उसमें करंट लगा के देखते हैं ये खतरनाक होता है कि नहीं होता है। ये माना जाता है कि इलेक्ट्रिसिटी जो होता है फ्लोडेड क्षेत्र में वो खतरनाक हो सकता है, इसलिए ये सैद्धांतिक है, तो यहाँ पे हम कैन का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका water can extinguish the fire of Amazon forest. Amazon forest में जो आग लगी हुई है उसको बुझाने के लिए हम पानी का उपयोग कर सकते हैं, ऐसा कहा जाता है सैद्धांतिक तौर पे, हो सकता है, संभव है, बशर्ते उतना पानी का तो जुगाड़ कीजिए। नेक्स्ट है आपका use of could. Use of could, जिससे ऊपर अभी बताए हैं कि कैन का इस्तेमाल जो करते हैं प्रेजेंट टेंस में एबिलिटी, कैपेसिटी, पावर, शक्ति दिखाने के लिए उपयोग किया जाता है। उसी प्रकार से कुड का जो इस्तेमाल है कैन के स्थान पर, यदि पास्ट में कोई घटना हुई हो तो हम उसके लिए कैन की जगह पे कुड का इस्तेमाल करते हैं।
He can teach ten hours, he could teach ten hours together when he was young. जब वह यंग था, जैसे अभी यंग हम लोग हैं या मेरे जो टीचर लोग थे, वो दसों घंटा तक एक साथ पढ़ा सकते थे, दसों घंटा एक साथ तक पढ़ा सकते थे, अभी नहीं, वर्तमान में नहीं। तो ऐसी स्थिति में हम could का इस्तेमाल कर सकते हैं। उनका कैपेसिटी के बारे में बता रहा है। नेक्स्ट है आपका पॉसिबिलिटी। ऊपर आपको भी पता चला है, नहीं सॉरी, पॉसिबिलिटी, पॉसिबिलिटी के लिए हम यूज कर सकते हैं। He could be in trouble if he went there. यहाँ पे क्या है, यदि वो वहाँ जाता है, यदि किसी जगह पे है कि वहाँ जाता है तो उसके लिए खतरनाक, खतरा हो सकता है, वो ट्रबल में आ सकता है। तो ये पॉसिबिलिटी, संभावना दिखाने के लिए उसका उपयोग किया जाता है कि वहाँ जाने पर आपको खतरा हो सकता है तो वहाँ मत जाएं, इसके लिए हम इसका उपयोग करते हैं। नेक्स्ट है आपका एग्जाम्पल के तौर पे बताए हैं, high jump good with dangerous for you. यहाँ पे गुड नहीं could का इस्तेमाल करना था, सी ओ यू एल डी, चूंकि could का इस्तेमाल कर रहे हैं। High jump could with dangerous for you, यानी ज़्यादा कूदना, ज़्यादा उछल कूद करना आपके लिए खतरा हो सकता है, खतरनाक हो सकता है। नेक्स्ट है आपका अनरियल सिचुएशन। अनरियल सिचुएशन जो वास्तविक में नहीं है, उस स्थिति को दिखाने के लिए हम इसका उपयोग कर सकते हैं, could का इस्तेमाल कर सकते हैं। If I had money, यदि मेरे पास पैसा होता, यदि मेरे पास पैसा होता, तो वास्तव में मेरे पास है नहीं है, मेरी कोई कल्पना है, मैं कल्पना कर सकता हूँ, इमेजिन कर रहा हूँ कि इफ आई हैड मनी, यदि मेरे पास पैसा होता, I could visit Goa, तो मैं गो-, गोवा घूमने के लिए जाता। I wish, मेरी इच्छा है, I could वे ये बुलेट ट्रेन। तो यहाँ पे जो could का इस्तेमाल किया गया है दोनों इच्छा, दोनों में, तो ये कोई कल्पना के लिए यूज किया जाता है कि काश मेरे पास ये होता तो मैं ये कर लेता। नेक्स्ट है आपका इंट्रोगेटिव सेंटेंस में रिक्वेस्ट या प्रार्थना के भाव में इसका हम उपयोग करते हैं, जहाँ पे हम रिक्वेस्ट करते हैं कि आप मे आई कम इन या could you could I come. तो ऐसी स्थिति में जब हम किसी से प्रार्थना करते हैं, किसी से मांगना, कुछ मांगते हैं, कुछ याचना करते हैं, तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस में इसका उपयोग हम करते हैं और ये यूज होता है बहुत ही अच्छा होता है, खास करके could का यूज। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे आपको बताया है, could you lend me your pen please, क्या आप अपना पेन दे सकते हैं, क्या आप अपना पेन दे सकते हैं। तो यहाँ पे जो रिक्वेस्ट कर रहे हैं ये बहुत ही पोलाइट होता है, इसका उपयोग अधिकांश होता है। नेक्स्ट है आपका इसी का example, could you get up at five A M for morning walk, क्या आप पाँच बजे सुबह उठ सकते हैं मॉर्निंग वॉक करने के लिए। तो ये भी रिक्वेस्ट झलकता है इसमें, तो ये भी इस तरीके से भी हम यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका, यहाँ पे फाइव होना चाहिए था, पास्ट टेंस के को दर्शाने के लिए can के स्थान पर could का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि एक एग्जाम्पल सबसे पहले हम दिए थे और वैसा ही एग्जाम्पल और है, इसको देखिए। He said that he could not play with me, तो यहाँ पे पास्ट का यूज किया गया है, इसीलिए यहाँ पे can के जगह पे could आया है। नेक्स्ट है आपका he did all that he could, वह वह सारा कुछ किया जो वह कर सकता था। तो यहाँ पे उसकी एबिलिटी का पता चलता है, तो यहाँ पे can के जगह पे could का इस्तेमाल किया गया है। नेक्स्ट है आपका कुछ प्रोहिबिशन है, कुछ निषेध है जो कि आपको नहीं करना चाहिए कभी भी। Don't write as cans, यानी एक एक्सिलरी वर्ब है, एक्सिलरी वर्ब में एस और एस जो होता है इसमें नहीं जोड़ाता कभी। जैसे कि सिंग है, सिंग में एस जोड़ते हैं ना, या वॉक है या कम है तो कम को कम्स करते हैं, तो एक्सिलरी वर्ब है, वो सब मेन वर्ब है, तो मेन वर्ब में एस और एस जोड़ा जाता है, I N G जोड़ा जाता है, लेकिन ये एक्सिलरी वर्ब है, मॉडल वर्ब है, इसलिए इसमें एस और एस नहीं जोड़ा जाता है। Don't write as can not instead of can't, अभी तुरंत ऊपर हम बताएं आपको।
कि ये तरीका लिखना गलत होगा, इसको can not दोनों साथ साथ लिखा जाता है। Can not write as canning. Canning एक दूसरा वर्ड होता है जो कि कैन के अर्थ में ये कभी भी नहीं आता है, कैन में I N G कभी नहीं लगता है। Make sentence interrogative and negative without do. जब हम कैन का यूज करते हैं तो उसमें इंट्रोगेटिव और निगेटिव जो बनाते हैं उसमें कभी भी डू का यूज नहीं करते हैं, वो कैन से डायरेक्ट ही बन जाता है। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। तब तक लिए कुछ बाद में फिर आप।